शान जैसे सुपरस्टार लेजेंड, ठीक है, जब आपको कहा गया यार इन्हें मारना है या मुक्का मारना है या फाइट करनी है, तो आपको हिचकिचाहट महसूस हुई थी या आपने कहा था हूँ देखी मैं की करता
जी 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 हाँ। हूँ मैं करना सारी सारे गुस्से। नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं को
क्या किया गलती से ना लग भी जाती है ना, ओ सॉरी तड़स। ये जो सारा वज़न था इसमें आपके दाढ़ी और बाल का कितना वज़न था? थोड़े कम करा लिया तो शायद वज़न कम हो जाता।
नहीं नहीं दाढ़ी आपको देखा
MYK News की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं sheikh qasim और आप देख रहे हैं MYK News TV। आज जो मेरे साथ गेस्ट मौजूद हैं ज़रार फिल्म जो आ रही है उसके विलन अदनान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम जी जी कासिम भाई ऑल गुड ज़बरदस्त।
ठीक ठाक है सर? सर आप वैसे ना साइज़ से मुझे बट लग रहे हैं, तो आप बट ही हैं ना,
मैं साइज से नहीं मैं हूँ ही बट।
है ना? मेरा मेरा अंदाज़ा यानी ठीक था।
बा क्या बात है क्या गेस आपने जो है ना मतलब एक्यूरेट गेस।
देखा यानी मुझे लग, क्योंकि मेरे जि, जितने भी दोस्त हैं ना बट, ठीक है, वो ऐसे ही हैं, वो मैं खा खा के होते हैं या उनका वैसे शौक है?
जी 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 जेनेटिकली आई थिंक मॉडिफिकेशन उनकी कुछ इस तरह की बनी हुई है ना। वो हम लोग तो पहाड़ों से उतरे हैं ना मतलब चार जनरेशन पहले।
यस यस यस,
तो फिर पहाड़ों की ज़िंदगी आपको थोड़ा मुश्किल होती है थोड़ी तो फिर मैदान में आ गए।
बिल्कुल।
तो मेरे ख्याल में शायद जेनेटिकली कोई ऐसी मॉडिफिकेशन है।
ये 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 तो ऐसे अच्छी बात ही है, मगर मुझे लग रहा है आप ना तकरीबन कोई तीस चालीस साल से जिम कर रहे हैं, तो कितने साल हुए हैं वैसे?
कितने वैसे प्यारे इंसान है ना तीस चालीस साल वो कर रहा होता तो मैं तो मतलब
नहीं नहीं, अच्छे खासे आपकी बनी हुई है बॉडी।
नहीं मैं मुझे अंदाज़ा अंदाज़ा जो अंदाज़न जो है वो कुछ साल सवा साल मतलब डेढ़ साल हो गया।
ये तो आपने फिल्म में काम करने के इरादे से जिम शुरू किया था या वैसे यार कि फिजिक होनी चाहिए या?
नहीं इस इसमें दरअसल हुआ ये ना कि चूंकि ये जो कैरेक्टर मैं कर रहा हूँ ना उसकी वजह से फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत थी।
हाँ
उस वक्त मैं जब आया था तो मेरा उस वक्त 110-12 किलो का जो है ना वो वेट था। तो फिर ऑब्वियसली जो डायरेक्टर थे उन्होंने चीफ उन्होंने कहा कि जी आपको इसको 90 पे लेके आना है। अच्छा 90 पे सिर्फ वजन को गिराना नहीं था उसमें मसल मास भी क्रिएट करना था।
ठीक है, तो ये जो सारा वज़न था इसमें आपके दाढ़ी और बाल का कितना वज़न था?
<laughs> नहीं नहीं दाढ़ी आपको देखा ना दाढ़ी जो है ना दाढ़ी और बाल तो उस कैरेक्टर की जो है वो स्केच है ना वो सिख है ना राजपूत है।
थोड़े कम करा लिया तो शायद वज़न कम हो जाता। हाँ, ठीक है ठीक है, इस, इसका एक्स्ट्रा वज़न नहीं था, ठीक है।
नहीं नहीं इसका कोई वजन नहीं था। ये तो वैसे मर्दों की आपको पता है एक शान होती है दाढ़ी और बाल।
अच्छा मुझे बताएं, जब ये ज़रार फिल्म आपको ऑफ़र हुई थी फर्स्ट टाइम, जो भी आपके पास आया था ये फिल्म ऑफ़र करने, तो आपने जब उसने आपको बताया था कि आप विलन है, तो आपने उन्हें ये नहीं कहा यार मुझे हीरो बनाओ, मैं हीरो बनना चाहता हूँ?
जी जी। यार कासिम भाई एक्टर का काम होता है कि वो किरदार करे मतलब बुराई अच्छाई का जो ये एक जो आपस में एक एसोसिएशन और ये अफिलिएशन है ना, ये तो मतलब बाबा आदम के टाइम से चली आ रही है ना। तो बुराई के अंदर कलर ज़्यादा होते हैं, जो बुराई होती है रंगीन होती है। जैसे आप माशाल्लाह कितने रंगीन कपड़े पहनते हैं, मैंने आपकी शर्ट्स देखी हैं मतलब पहने हुए आपको, क्या रंग, वैसे आप हकीकत में भी रंगीन मिजाज है कि मतलब सिर्फ ये कैमरे की हद तक कोई सीन क्रिएट किया हुआ है?
ठीक है, यस, हाँ। नहीं, वो मैं तो रंगीन मिजाज होना चाहता हूँ, मगर मुझे वो मौका नहीं मिलता है रंगीन मिजाजी का।
अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं नहीं माशाल्लाह बड़ी। तो वो जो कैरेक्टर था वो किरदार को निभाने के लिए आपको एज एन एक्टर आपको करना पड़ता है। वो कोई भी कैरेक्टर, वो आपका कैरेक्टर भी हो सकता है, वो किसी भी कैरेक्टर को आपने समझना है, उसका मुशाहिदा करना है, ऑब्जर्वेशन करनी है और फिर कोशिश करनी है कि अपनी शख्सियत के थ्रू उस किरदार को ऑडियंस तक पहुंचाएं।
हाँ, यानी आपने उन्हें ये नहीं कहा कि शा, शान की जगह मैं आ जाता हूँ हीरो, ये नहीं कहा आपने?
<laughs> नहीं, मैंने बिल्कुल नहीं कहा ये।
ठीक है, नहीं, वैसे किसने अप्रोच किया था? शान ने किया था, एजाज साहब ने किया था, किसने किया?
एजाज साहब ने, एजाज भाई ने इस चीज़ को पुश किया था।
एजाज साहब ने, ठीक है।
उन्होंने कहा कि यार मतलब मैं थिएटर तो करता रहता था ना उधर से, इंग्लैंड से, तो मैं इधर पहुंच गया।
धक्का दिया था कहाँ से? अच्छा, उधर से, ठीक है।
देखे ना कितना सफ़र।
वहाँ पे थे।
हाँ मैं वहाँ पे था।
अच्छा, तो फिर मैंने सुना जो इंग्लैंड जाता वो आता नहीं है वो वापस।
हाँ, नहीं मतलब ये वाले केस के अंदर थोड़ा डिफरेंट हो गया, ये वापस आ गया हूँ मैं।
हाँ हाँ, ठीक।
नहीं एक्चुअली एजाज भाई ने जो है वो इसको इनिशिएट किया था। उन्होंने फिर ये रिकमेंडेशंस दी डायरेक्टर को जो कि चीफ है हमारे शान, उन्होंने फिर मुझे को पाँच सात दिन जो है ना वो सही तरीके से रगड़ा, जिसे कहते हैं ना मतलब कैट वॉक्स और दो दो पेजेस की स्पीच मॉड्यूलेशन की, ये डायलॉग बोलो, इधर से बोलो, हाथ ऐसे, पाँव ऐसे, शोल्डर का ये, गर्दन का ये।
हाँ।
उसके बाद फिर उन्होंने मुझे कॉल किया, उन्होंने कहा कि यार तुम आ जाओ, तो you been selected.
अच्छा, ये मुझे बताएं कि ना विलन, ठीक है, मुझे भी वैसे ना विलन बनने का बड़ा शौक था।
हम्म अच्छा,
वो वजह ये थी कि ना विलन को ना मौका मिलता था कि ना हीरोइन को अगवा करने का, तो आपने इस फिल्म में हीरोइन को अगवा किया था?
हाँ इसमें बड़ा कुछ हुआ है। वो तो आप मूवी फिल्म देखेंगे जब तो फिर आपको अंदाज़ा होएगा।
अच्छा,
इसमें विलन ने बहुत कुछ किया है। इसमें जो विलन है ना
हीरोइन के साथ कितना किया मुझे मुझे वो बताएं, मुझे वो शौक है।
वो हीरोइन के साथ जो है वो, हाँ वो तो है, वो तो करना जुल्म, देखें वो जुल्म हीरो के पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके पॉइंट ऑफ व्यू से और पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा।
जुल्म किया, ज़बरदस्ती की।
देखिए मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ उस फिल्म के अंदर दो two point one billion Indian population को।
हम्म, हाँ हाँ, ठीक है ठीक है ठीक है।
ज़रा समझने की कोशिश कीजिएगा, बड़ा फाइन पॉइंट है। मेरा जो कैरेक्टर, मैं उनका हीरो हूँ, आपका विलन हूँ, पाकिस्तान का विलन हूँ।
हाँ,
तो मेरा जो कैरेक्टर है उसका मकसद ये है कि उसने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करना है और उसको मिलाना है वापस उस अखंड भारत से जिसका सपना जो है वो इसकी आइडियोलॉजी के अंदर है इस कैरेक्टर की।
अच्छा। हम्म
लेकिन ऑब्वियसली उसके अंदर फिर जो भी आएगा उसमें हीरो हो हीरोइन हो। अच्छा ज़रार जो है वो ज़रार पाकिस्तान का हीरो है, वो 222 मिलियन का है, मैं 2.1 बिलियन का हूँ, तो ये भी एक थोड़ा सा इसके अंदर फ़र्क है।
हम्म, हाँ हाँ, इसलिए आपका साइज ज़्यादा बड़ा होता है।
<laughs>
हाँ।
हाँ।
अच्छा एक चीज़ मुझे बताएं, ठीक है, शान जैसे सुपरस्टार लेजेंड, ठीक है, जब आपको कहा गया यार इन्हें मारना है या मुक्का मारना है या फाइट करनी है, तो आपको हिचकिचाहट महसूस हुई थी या आपने कहा था हूँ देखी मैं की कर
जी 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 हाँ हूँ मैं करना सारी सारे गुस्से। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं।
क्या किया आप?
देखें, वो मेरे उस्ताद भी हैं, गुरु भी हैं, और
आपने मारा नहीं उन्हें?
नहीं नहीं, मारा शारा तो चलो है उसमें, बट मेरा मकसद है जब तक कैमरा ऑन नहीं ना होता, कैमरा ऑन होने से पहले तक आप जो है वो सारी इज्जत शिज्जत करते हैं, प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं।
ठीक है, हाँ,
कैमरा बड़ा, कैमरा जो है ना वो बहुत जालिम चीज़ है। जब ये ऑन हो जाता है तो फिर भाई, माँ, बहन, बेटी, वो रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, फिर आपको किरदार बनना पड़ता है।
यस यस है, यस है, बिल्कुल समझ आ गई।
आप समझ रहे हैं मेरी बात को? मतलब आप, मैं आपके साथ कैमरे के अंदर जो किरदार अदा कर रहा हूँ।
अब ये आप मेरी रिस्पेक्ट कर रहे हैं, इससे पहले आप मुझे मार रहे थे। हाँ
<laughs> नहीं नहीं, आप बहुत प्यारे इंसान हैं, मैं आपको क्यों मारूंगा?
नहीं नहीं, अच्छा
आप तो मतलब मैं आपको बता रहा हूँ, मैं तो इम्प्रेस हूँ आपसे बहुत ज़्यादा।
ठीक है। तो आ, आपने फिर उन्हें ए, असली मारा या नकली मारा या कोई
नहीं, नकली मारा को।
गलती से ना लग भी जाती है ना, ओ सॉरी तड़स
अच्छा, वो गलती से, मज़े की बात यह कि उनकी तरफ से मुझे लग गई थी।
लग,
हाँ, तो लेकिन वो गलती से तो नहीं, वो खैर हम लोग प्रैक्टिस करते करते वो लग गई थी, लेकिन वो मतलब पार्ट ऑफ द गेम है ना, तो वो इसे पार्ट ऑफ द गेम.
तो आप रोए थे या फिर आपने अफसोस किया या क्या किया आपने?
नहीं नहीं, वो इतनी छोटी मोटी चीज़ें लगती रहती हैं।
हाई आई क्या किया, क्या किया?
नहीं नहीं नहीं, नहीं, छोटी मोटी छोटे आपको पता लगती रहती हैं।
कुछ नहीं किया।
मर्दों का काम है कि वो झेल झेल ऐसी इन चीज़ों से गुजरे।
अगर आपको खुदा ना खास्ता कुछ हो जाता तो आप उन पे केस करते हैं, खून निकल जाता, नाक टूट जाता, कुछ भी हो सकता था।
नहीं, इसमें क्यों? हाँ, वैसे ये बात नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
नहीं नहीं नहीं, अच्छा अच्छा, ऐसा ऐसा कुछ नहीं, ठीक है, ठीक नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं।
ऐसा आप ऐसे जो आइडियाज़ है ना वो स्क्रीन के ऊपर बिल्कुल ना दें।
अच्छा एक चीज़ मुझे आता है एक्शन, मैंने ट्रेलर से जो मुझे दिखाई दे रहा है और मैंने सुना जो है वो ये सुना है कि एक्शन बहुत कमाल है।
जी जी हाँ,
तो एक्शन आपको किसी ने, आप लोगों के कोई कोरियोग्राफर था, कोई एक्शन डायरेक्टर था, किसने आपको लोगों को सिखाया?
इसके अंदर एक्शन हम लोगों ने जो है वो टेकन टू एक इंग्लिश फिल्म आई थी, उसकी पूरी जो एक्शन टीम थी उससे हम लोगों ने एक्शन करवाया।
हम्म। बाहर की टीम आई है,
जी जी, बाहर की टीम वहीं पे इस्तांबुल में करवाया था, प्राइमरीली जो है मेनली वहीं पे हुआ। पर्सनली मेरी ट्रेनिंग जो है वो दो तीन आर्ट में हुई है, जुजित्सु में हुई भी हुई मैंने इसमें की, जो उसकी पूरी ट्रांसफॉर्मेशन का हिस्सा था। प्लस कर्व मागा है, एक एक आर्ट है जिसके अंदर आपने डिसमेंटल करना होता है या आपने डिसार्म करना होता है अगले बंदे को, अगर वो एक पॉइंट गन लेके आप पे कर रहा है, तो वो एक सारी एक सीक्वेंसेस थी वो इसके अंदर यूज़ की गई और वो मैंने ट्रेनिंग की उसकी। तो इसकी जितनी भी एक्शन आप देखेंगे वो सारा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का हुआ है, from the camera to the action to the actual stunts. और स्टंट्स हम लोगों ने खुद, मतलब मैंने खुद किए हैं, क्योंकि मुझे तो स्टंट डबल नहीं मिला ना।
ठीक है, ये ये नहीं, इसका मतलब है इतनी मेहनत हुई है तो कितना टाइम लगा है ये सारा करने में?
अच्छा, ये टोटल जो प्रोसीजर था फिल्म कैमरा क्लोज होने का, ये तो हम लोगों ने अप्रॉक्सीमेटली मेरा ख्याल है कि सोलह से अठारह महीने में, सोलह से अठारह माह में ये बंद हो गया था, मतलब कैमरा क्लोज हो गया था। बट उसके बाद फिर उसकी जो प्रोसेसेस हैं वो सारे, और फिर इसको में से आप दो साल, ये जो ढाई साल जो हैं वो कोरोना के ये निकाल देना, तो फिर हमारी, हम तो एक्चुअली खड़े थे ये अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी में लगाने के लिए, जो कि ईद बनती है बीस बीस में, लेकिन फिर सारा ऑब्वियसली एक आपकी एक होती है कोशिश, एक कुदरत जो है वो आपको सामने, तो ये ये इसका सारा एक जो बैकग्राउंड है, पैराफर्नेलिया इसका बहुत बड़ा था।
हम्म हम्म, बिल्कुल। हाँ। एग्जैक्टली हाँ।
कार चेस सीक्वेंसेस है हम लोगों ने इस्तांबुल ब्रिज के ऊपर किए हैं, हाया सोफिया की जो पूरी रोड थी वो क्लोज थी दोनों साइड से। उसके अलावा हम लोगों ने if I am not mistaken एक दो तीन चार चार कैमराज यूज़ किए, मेरी गाड़ी पे दो थे, उनके शान भाई की गाड़ी पे दो थे। वो पूरा एक फुल ऑन चेस सीक्वेंस है जिसके अंदर मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था और हम लोगों को, और उधर चीफ शान खुद कर रहे थे। और ये हम लोग बात कर रहे हैं सुल्तान अहमद की, जो इस्तांबुल के अंदर स्क्वायर है, उस स्क्वायर के अंदर हम लोगों ने अप्रॉक्सीमेटली आठ बनाना था, आठ जो ज़मीन पे होते हैं आठ, दो गाड़ियों के साथ उसको राउंड करके, तो वो दो कैमरा के अंदर अप्रॉक्सीमेटली चार से पाँच फुट का डिफरेंस रखना था चलाते हुए।
हाँ। एट। हाँ।
तो ये मेरे ख्याल में सबसे मुश्किल सीक्वेंस था जिसको, क्योंकि उसके अंदर ऑब्वियसली अब तीन तीन चार चार करोड़ का एक कैमरा है, तो वो अगर कोई भी हल्की सी भी गलती होती तो मतलब मकसद है कि काफ़ी ज़्यादा वो एक्सपेंसिव सीन हो जाता।
ज़बरदस्त। नहीं नहीं वो तो कैमरे का नुकसान, इंसान का भी नुकसान हो सकता है।
हाँ, इंसान का नुकसान हो सकता है, हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही,
हाँ हाँ आप इधर ना बैठे होता आपकी तस्वीर होती बस।
तो वो तो है।
हाँ एग्जैक्टली यस यस यस। अच्छा ए, मुझे बताएं सिनेमा इंडस्ट्री, ठीक है, ये जो लेजेंड ऑफ मौला जट है, ये आपने देखी है, तो आपका क्या ख्याल है लेजेंड ऑफ मौला जट से सिनेमा इंडस्ट्री को फ़ायदा हुआ है कि नुकसान हुआ है?
जी। जी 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 मैंने देखी है। नहीं नहीं, फ़ायदा हुआ है, नुकसान कैसे हो सकता है?
मुझे मुझे मैंने जो नोट किया है ना, ठीक है, वो नुकसान ऐसे कि यार लोग अब हर फिल्म को ना मौला जट से कंपेयर क्यों करने लग गए, क्योंकि मौला जट बनी है बहुत हाई बजट में और नौ दस साल लगे उस फिल्म को बनने में।
अच्छा, ये ये वैसे जो टर्मिनल, ये जो आप कह रहे हैं ना, ये जो नौ दस साल, ये थोड़ा सा है इसमें इशू, because मुझे ऐसा लगता है आ, मेरे एक एक्सपीरियंस की, जो मेरी ज़िंदगी एक्सपीरियंस है कि फिल्म जो है ना वो इतनी देर नहीं लगनी चाहिए। नौ दस साल एक बहुत टाइम होता है, बहुत अरसा होता है। परफेक्शन जो है वो तो आप अचीव नहीं कर सकते। और मैं I can tell you कि बिलाल अभी भी शायद अपनी प्रोडक्ट से हंड्रेड परसेंट खुश नहीं होएगा, जो भी मैं उसको थोड़ा बहुत जानता हूँ। मेरा ख्याल है कि एक टाइमलाइन होनी चाहिए, टाइमलाइन के अंदर सब फिल्म्स को क्लोज होना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसके ऊपर बैठ जाएंगे ना फिल्म्स के ऊपर, तो ये ऑलरेडी हमारी बावन हफ्ते होते हैं एक साल के अंदर, बावन हफ्तों में कम से कम साठ मूवीज़ लगनी चाहिए अगर आप इसको इंडस्ट्री कहना चाहते हैं। ये मेरा अपना पर्सनल ख्याल है।
अच्छा मुझे बताएं, अब इस फिल्म के बाद आपका क्या प्लान है, एक्टिंग में ही रहना है, विलन और फिल्म में, या फिर ड्रामा कुछ करने का है प्लान, या फिर क्या प्लान है आपका इसके बाद?
मैंने नेटफ्लिक्स का एक प्रोजेक्ट है, वो इंशाल्लाह अभी आ, मेरे ख्याल में फेब में वो उम्मीद है कि शुरू हो जाएगा। एक्टिंग करेंगे इंशाल्लाह, एक्टिंग करेंगे। एक्टिंग देखें, एक्टिंग मुझे ऐसा लगता है, बल्कि मैं कन्विंस्ड हूँ इस चीज़ से कि मैं एज ए adnan butt पैदा हुआ और एज ए adnan butt ही मैंने दुनिया से चले जाना था। ये अदाकारी, ये ये फील्ड, ये आपको एक ऐसा एवेन्यू देती है कि आप मुख्तलिफ किरदार जी सकते हैं।
चलें, लोगों को बता दें कि ये फिल्म से क्या एक्सपेक्ट करें।
आप सबसे गुजारिश है कि सिनेमा ज़रूर जाएं, इस फिल्म को देखें। हम लोगों ने बहुत मेहनत की है, सब टीम ने बहुत मेहनत की है और इसमें खून पसीना शामिल है हम लोगों का। मतलब राशिद नाज साहब को हमने ये फिल्म डेडिकेट की है, जो हमारे वेटरन एक्टर, लेजेंड एक्टर, जो कि एक साल पहले उनकी वफ़ात हो गई है। आ, हमने ये डेडिकेट की है फिल्म, ये उनकी लास्ट फिल्म है। इसके अलावा आप हमारे कैसर मस्ताना साहब थे, जो कि पुरानी फिल्म इंडस्ट्री जो हमारी रीजनल थी पंजाबी, उसके फ़ाइट इंस्ट्रक्टर, 800 से ज़्यादा उन्होंने फिल्म्स की थी, उनकी वफ़ात इसमें हुई है। तो खून पसीना हम सब का निकला है इसके अंदर। देखिए, हम लोग कोशिश कर सकते हैं, हम सब ने बहुत कोशिश की है। अब ये आपके ऊपर है, आप इसको जाएं, सपोर्ट करें सिनेमा को, हमारी फिल्म को, किरदारों को देखें, और आपका हक है कि आप उसके बारे में हमें अपनी राय भी दें, अपडेट करें, फीडबैक दें कि आपको कैसी लगी film, but do not miss it. तो इंशाल्लाह आपसे सिनेमाज में इस किरदार और मुख्तलिफ किरदारों के साथ इस फिल्म को इकट्ठे देखेंगे इंशाल्लाह, मुलाकात होगी। Thank you.
बिल्कुल बिल्कुल। और ये फिल्म मैं तो लाजमी देखूंगा। एक तो मैं बहुत अरसे से इस फिल्म का वेट कर रहा था, ठीक है, और मेन जो वजह है वो शान, क्योंकि I am big Shan fan, और शान वो स्टार है जो कि सिनेमा का बंदा है, जो कि एग्जैक्टली, जो मेरा ख्याल हम शुरू से शान की फिल्में देखते आए हैं, और शान की एक कमाल एक्शन फिल्म जिसका बहुत देर से वेट था, तो इंशाल्लाह ये देखने मैं भी जाऊंगा और लोग भी देखेंगे, और इंशाल्लाह
जी जी, ना ना, हाँ जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली। चार साल बाद उनकी फिल्म आ रही। जी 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 जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और इसके अंदर आपको भरपूर पैकेज मिलेगा कासिम भाई। इसके अंदर आपको एक रोमांटिक पूरा एक इमोशनल कर्व है, जो कि मेरे ख्याल में I am sure कि पहले फिल्म्स में आपको नज़र नहीं आई होगी।
सॉन्ग
जो वो रोमांस है, उसका जो एंगल है, वो पहले नज़र नहीं आया होगा कि वो कहाँ से शुरू होता है और कहाँ पे रैप होता है। इसके अलावा एक्शन है इसके अंदर, और स्टोरी लाइन ऐसी है जो कि आज के आप सीक्वेंसेस जो पाकिस्तान में हो रहे हैं उनसे रिलेट कर सकेंगे। तो इंशाल्लाह let's watch it.
Thank you. इसी के साथ मुझे sheikh qasim को और adnan butt को इजाज़त दीजिए। Keep watching.